Hello viewers, how are you all? Hope you all are fine and doing well. Welcome back to my channel Level Up. मैं हूँ पायल और मैं आ गई हूँ लेके एक नया टॉपिक। आज हम पढ़ेंगे टीचर के बारे में। टीचर B ED पढ़ रहे हैं तो टीचर के बारे में तो पढ़ना ही है, ओके। तो आज हम पढ़ेंगे टीचर्स, टीचर्स जो होते हैं, टीचर्स के अंदर क्या QUALITIES होनी चाहिए। अगर आपको एक अच्छा टीचर बनना है तो आपके अंदर ऐसी कौन सी चीज़ें प्रेजेंट होनी चाहिए जिसकी वजह से सब आपको अच्छा टीचर बोले, ओके। तो वन बाय वन करके हम देखेंगे। सबसे पहला इंपॉर्टेंट चीज़ जो है टीचिंग। देखिए टीचिंग जब आप पढ़ोगे ना, इसके गुड टीचर्स की QUALITIES वो आपको बहुत सारी अनगिनत मिलेंगी। आप इंटरनेट पे सर्च करोगे तो आपको डिफरेंट पॉइंट्स मिलेंगे, बुक में देखोगे, डिफरेंट डिफरेंट बुक देखोगे तो उसमें डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स मिलेंगे। तो आपको जो पॉइंट इजी लगता है, समझ में आता है, आपको लगता है ये पॉइंट मैं लिख दूँ मेरे लिए आसान है, तो आप उन पॉइंट्स को समझ सकते हैं और लिख सकते हैं, ओके। इसमें कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। अगर आप आ, मेरे आंसर में देख रहे हो ये पॉइंट्स है और आप सोचो वो पॉइंट्स कवर नहीं है तो वो आंसर नहीं होगा, ऐसा नहीं है। आप जो भी पॉइंट्स QUALITIES OF TEACHER में आपको दिखता है, आपको लगता है कि हाँ ये पॉइंट मेरे लिए इजी अच्छा है पॉइंट, तो आप पिकअप कर सकते हो, ओके। मैंने यहाँ पे अपने हिसाब से कुछ पॉइंट्स लिए हैं, ओके। तो यहाँ पे सबसे पहले आ रहा है क्या, नॉलेज। नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। सब चीज़ की नॉलेज। एक स्टूडेंट मेरा क्या कर रहा है, ठीक है ना, अपने सब्जेक्ट की नॉलेज, ठीक है। जब आप क्लास में हो, स्टूडेंट की प्रोग्रेस की नॉलेज, आपके नए नए मेथड्स आ रहे हैं पढ़ाने के, ठीक है ना, नई नई टीचिंग्स स्किल्स आ रहे हैं, सब चीज़ों की नॉलेज। मैं यहाँ पे एक नॉलेज, ओवरऑल नॉलेज की बात कर रही हूँ। ऐसा नहीं कि सिर्फ आपको अपना पढ़ाने वाले सब्जेक्ट की नॉलेज होनी चाहिए, आपको ओवरऑल हर चीज़ की नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है ना। इन्फॉर्मेशन, चाहे वो मेथड का हो, चाहे वो टेस्टिमोनोलॉजी का हो, टेस्ट टर्मिनोलॉजी का हो, ठीक है ना, सॉरी टर्मिनोलॉजी का हो, तो इन सब चीज़ों को आपको प्रॉपरली समझ के और अपने नॉलेज में हमेशा रखना है। चीज़ें चेंजेस हो रही हैं, सिलेबस चेंज हो रहा है, आपको पता ही नहीं है, आप वो चीज़ें पढ़ाते जा रहे हैं जो आप, जो आपको नहीं पढ़ानी, जो आउट ऑफ सिलेबस हो चुकी है, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ों के बारे में नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, ओवरऑल नॉलेज, ठीक है। उसके बाद में आया कंप्रीहेंशन। अगर आपको नॉलेज है, आपको अपने सब्जेक्ट की नॉलेज है, बहुत अच्छी नॉलेज है, तो उस नॉलेज को आप किस तरीके से बच्चे को देते हैं, अपने वर्ड्स में एक्सप्लेन करना, बोर्ड यूज़ करना, लिख के करना, ड्राइंग करके करना, आजकल प्रोजेक्टर्स होते हैं तो वीडियोस दिखा देना, एक्सप्लेन करना, ये सारी चीज़ें कंप्रीहेंशन के अंदर आती हैं, ओके। और या रिटन फॉर्म में आप एक्सप्लेन कीजिए या ऑरल फॉर्म में एक्सप्लेन कीजिए, ठीक है ना। और आप उसे डिफरेंट डिफरेंट तरीके से डिस्क्राइब करके और एक्सप्लेन करके समझा सकते हैं। एप्लीकेशन, आपने समझा दिया, नॉलेज है आपके पास, आपने बच्चे को एक्सप्लेन कर दिया, अब आप उस नॉलेज को कैसे अप्लाई करना है ये भी बताइए।
आप मान लीजिए आपने एडिशन सिखाया तो एडिशन को यूज़ करने के तरीके भी बताइए। जैसे आपने एक शॉप का एग्जाम्पल लिया, आप परचेस करने गए, आपने ये ये चीज़ें खरीदी, फाइव रुपीज़ की, टेन रुपीज़ की, एटी रुपीज़ की, अब आप इसे ऐड करो, फिर देखो आपका टोटल कितना आता है, ठीक है ना। तो इस तरीके से एग्जाम्पल्स देके आप एप्लीकेशन भी समझाइए। और एप्लीकेशन ज़्यादातर स्टूडेंट्स जो हैं टीचर को देख के सीखते हैं, टीचर कैसे उस चीज़ को अप्लाई कर रहा है, कैसे एक्सप्लेन करके बता रहा है मुझे कि कैसे करना है उन चीज़ों को, ठीक है ना। ये, ये जो है एप्लीकेशन जो है वो बच्चा अक्सर देख कर सीखता है या समझ कर सीखता है। आपने कोई प्रैक्टिकल एग्जाम्पल लिया, बच्चे ने देखा, समझा और फिर वो उसे अप्लाई करता है। ओके, अब आप आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट क्या है, एनालिसिस। एनालिसिस एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ओके, अगर हम किसी भी तरीके किसी भी चीज़ को समझ रहे हैं, सीख रहे हैं, हम चाहते हैं कि उस चीज़ों के बारे में आप डेप्थ नॉलेज लें, ठीक है ना। अगर आपको कोई चीज़ समझ में आ गई, मान लीजिए आपको एडिशन बहुत अच्छे से समझ में आ गया, तो आप कुछ और क्वेश्चंस लीजिए, ट्राई कीजिए, अप्लाई कीजिए डिफरेंट डिफरेंट जगह पे, ठीक है ना। आप और ये चीज़ है ना, आपको कम समझने और एप्लीकेशन के बाद में ही ये प्रोसेस आएगा, एक लेवल ऊपर बढ़ जाना इन सब दोनों से। ओके, आपने अप्लाई करना सीख लिया डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन में प्लस कैसे अप्लाई किया जाता है, ठीक है ना। अब एनालिसिस कैसे करेंगे, जैसे मान लीजिए आपने उस सम को बहुत अच्छे से देखा, ठीक है ना, आपने देखा ये ट्वेंटी है प्लस एटीन है प्लस टू है प्लस सिक्स है, तो बहुत से बच्चे क्या करेंगे ना, ट्वेंटी प्लस एटीन करेंगे, फिर उसमें टू प्लस करेंगे, फिर उसमें सिक्स प्लस करेंगे। लेकिन कोई बच्चा अगर उसको एनालाइज कर रहा है और भी अच्छे से देख रहा है, समझ रहा है, ठीक है ना, तो वो क्या करेगा, वो पहले लिखेगा ट्वेंटी, फिर वो एटीन और टू को प्लस करने की कोशिश करेगा, फिर वो लिखेगा ट्वेंटी प्लस सिक्स, तो ये बहुत ईजी हो गई क्या कैलकुलेशन। ये आप तभी कर सकते हो जब आपने उस चीज़ को एनालाइज किया हो, वो बहुत डेप्थ में देखा हो, ठीक है ना, आपने समझा हो उसको डिफरेंट डिफरेंट तरीके से ऑब्जर्व करके, तभी आप ये कर सकते हो। इसीलिए ये अंडरस्टैंडिंग के एक लेवल ऊपर चले जाता है। ये हर बच्चा नहीं करता, कुछ बच्चे करेंगे, कुछ बच्चे नहीं करेंगे, कुछ बच्चे नॉर्मल ऐड करते जाएंगे, कुछ बच्चे ये चीज़ों को घुमा फिरा के ईजी बना के करेंगे। ओके, अब जब आपने ये चीज़ सीख लिया तो क्या आ गई, ये आपकी क्रिएटिविटी आ गई, ठीक है ना। तो एक टीचर के अंदर इतनी क्वालिटी होनी चाहिए कि बच्चे को एनालाइज करने का जो हुनर होता है वो सम सिखाए, कोशिश करे बच्चा कि वो एनालाइज करे, प्लस सिंथेसाइज करना यानी कि क्रिएटिव तरीके से चीज़ों को करना सीखे। ओके, उसके बाद में एक टीचर जो है वो सामने से ओपिनियन मांगेगा, एक डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन देगा और बोलेगा इस सिचुएशन में आपको किस तरीके से चीज़ों को अप्लाई करना है। Okay, so opinion on an any issue, आपने कोई एग्जाम्पल दे दिया, कोई सिचुएशन दे दिया जहाँ पे वो चीज़ें अप्लाई होंगी, तो आप बच्चे से क्वेश्चन कर सकते हो और पूछ सकते हो कि ये इस सिचुएशन में ये चीज़ कैसे अप्लाई होगी। इससे क्या होगा, आपको क्रिएटिव आंसर्स आएंगे और बच्चा इस चीज़ों के बारे में और सोचेगा, तो क्या होगा, उन चीज़ों को और डेप्थ में समझेगा, ठीक है।
तो आगे बढ़ते देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट क्या है। नेक्स्ट पॉइंट है रिसीविंग। रिसीविंग तो ऑब्वियसली यहाँ पे नॉलेज जो है वो कौन ले रहा है, स्टूडेंट। लेकिन फिर इसमें टीचर की क्वालिटी क्या हुई? रिसीविंग कोई भी बच्चा तब करेगा जब आप क्लास को इंटरेस्टिंग बनाएंगे। आपको क्लास को विलिंगनेस बनाना है, यानी कि अपने आप बच्चा सुने, आपको फोर्स नहीं करना पड़े, ओके, वो अवेयर हो। बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं कि क्लास में पढ़ाई शुरू हो गई लेकिन पता नहीं होता है कि टॉपिक क्या चल रहा है। आप सडनली पूछ लो क्या पढ़ाया मैंने, तो उसे पता नहीं होगा। ये तब होता है जब बच्चा एबसेंट माइंडेड होता है या अवेयर नहीं होता है, उस वक्त कॉन्शियस नहीं होता है, या फिर उसे क्लास इंटरेस्टिंग नहीं लग रही। तो आपके अंदर उतनी कैपेबिलिटी होनी चाहिए कि जैसे ही आप क्लास में आए, पढ़ाना शुरू किया, बच्चे ईगरली आप, आपको सुने, ठीक है ना। आपको चीज़ों को इंटरेस्टिंग बनाना है, ठीक है, और सस्पेंस कर क्रिएट करना है ताकि बच्चा सुने, अरे वाह इसके बाद क्या हुआ, ठीक है। इस तरीके से इंटरेस्टिंग बनाते हुए चीज़ों को करना है। ये भी आपके अंदर एक क्वालिटी हुई ताकि बच्चा खुद विलिंगनेस होकर रिसीव करे चीज़ों को, ओके। अगर आप बच्चे को विलिंगनेस तरीके से कराएंगे अपने आप, मतलब वो खुद अपने आप करेगा, तो क्या होगा ना, आपको उससे रिस्पॉन्स बहुत अच्छा मिलेगा। वो क्लास में आपने क्वेश्चन पूछा, किसी को समझ में नहीं आ रहा है, कोई आंसर नहीं देगा, फिर आप फोर्स करोगे, आप खड़े होके बताइए, आप खड़े होके बताइए, फिर भी आपको आंसर नहीं मिलेगा। लेकिन अगर वो बच्चा विलिंग होके करेगा तो उसे इंटरेस्टिंग लगेगा, वो दो पेज और एक्स्ट्रा ही पढ़ लेगा। प्लस अगर आपने कोई क्वेश्चन किया तो वो चीज़ों में पार्टिसिपेट करेगा, ठीक है। होमवर्क्स उसके आपको हमेशा कंप्लीट मिलेंगे, रूल्स आप जो चाहते हैं जैसा चाहते हैं, अगर आपको वो एज ए टीचर रिस्पेक्ट देगा तो वो आपके जो रूल्स आपके बनाए हुए क्लास में वो भी फॉलो करेगा विदाउट एनी फोर्स। तो आपके अंदर ये क्वालिटी होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। रिस्पॉन्डिंग बच्चे को बनाना है आपको यहाँ पे। कॉन्फिडेंस लेवल होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप कॉन्फिडेंट में अपने लेक्चर को डिलीवर करोगे, स्टडीज़ का जो नॉलेज है उसे डिलीवर करोगे तो बहुत अच्छी बात है। अगर आप किसी चीज़ में खुद कंफ्यूज हो, बच्चे ने कुछ क्वेश्चन कर दिया तो आप लड़खड़ा गए, ये चीज़ नहीं, आपको बिल्कुल कॉन्फिडेंट होकर रिप्लाई करना है कि हाँ यही चीज़ है, ऐसे ही है ये। आप बिल्कुल क्लियर करके अपने आप चीज़ें जो आपको टॉपिक पढ़ानी है फिर आप क्लास में जाइए प्रिपरेशन के साथ, ओके, बिल्कुल कॉन्फिडेंट होके। अब आपको नेक्स्ट आता है प्लानिंग। प्लानिंग यानी विदाउट प्लान अगर कोई भी चीज़ आप करोगे तो वो हमेशा फेलियर ही होता है, ये फैक्ट है। अगर मैं, मैं खुद एक टीचर हूँ तो अपने एक्सपीरियंस से बता सकती हूँ कि अगर बिना प्लान करे आप क्लास में जाओगे, सोचा नहीं कि आज कैसे पढ़ाना है, क्या पढ़ाना है, तो वो क्लास हमेशा ही बेकार जाएगी और या फिर वेस्ट जाएगी। तो यहाँ पे जैसे मान लीजिए आज मैंने बताया कि मुझे रिवर्स के बारे में पढ़ाना है, तो रिवर्स के बारे में आप कैसे पढ़ोगे?
मैंने सपोज प्लान किया कि मैं पहले पिक्चर्स दिखा दूँगी तो बच्चे को समझ में आ जाएगा रिवर्स कैसे दिखती हैं, तो आपने कुछ पिक्चर्स कलेक्ट किए। लेकिन अगर ये चीज़ प्लान पहले से नहीं होगी तो पिक्चर्स नहीं होंगी आपके पास, ठीक है ना। आप मान लीजिए कुछ वर्कशीट्स लेके गए, टॉपिक कंप्लीट होने के बाद कुछ फिल इन द ब्लैंक्स के प्रिंट आउट निकाल के लेके गए कि बच्चे को करवाएँगे after completion of the topic. तो ये प्लान होगा तभी होगा। अगर आप प्लान नहीं करके क्लास में चले जाओगे तो आपको इन सब चीज़ों को देखने को नहीं मिलेगा। बस क्लास में टीचर आया, कुछ भी बोल दिया और चले, क्लास को एंगेज करना था कर दिया और टीचर चला गया। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। ओके, एक प्रॉपर प्लान होना, एक प्रॉपर प्लानर होना आपको बहुत ज़रूरी है। जितनी अच्छी प्लान होगी क्लास जो है वो उतनी अच्छी होगी। ओके, नेक्स्ट आता है आपका एडॉप्शन, यानी कि जब आप, जब आप कुछ भी करते हो तो हमारी लाइफ में चेंजेस अक्सर आते हैं। जैसे अब कोविड सिचुएशन आई तो चेंजेस आए, तो यहाँ पे क्या हुआ, ऑनलाइन क्लासेस आई। हमने कभी नहीं सोचा था कि हम घर पे बैठे-बैठे स्कूलिंग करेंगे, लेकिन ये चीज़ हुआ। तो इसमें क्या हुआ ना, बहुत से टीचर्स को सीखना पड़ा ऑनलाइन कैसे पढ़ाते हैं, कंडक्ट कैसे करते हैं क्लासेस। तो ये क्या हुआ, ये एक तरीके का एडॉप्शन हुआ। न्यू चेंजेस को आए तो अपने आपने अपने आप को क्या किया, मॉडिफाई किया, चेंज किया। लेकिन अगर मान लीजिए आप अपने आप को मॉडिफाई नहीं कर पाए, आप नहीं चाहते अपने आप को मॉडिफाई करना, तो इस सिचुएशन में आपको फिर क्या होता, जॉब छोड़नी पड़ती, क्योंकि यहाँ पे ऑनलाइन के अलावा कोई और, जो बोलते ना पार्ट नहीं बचा था या फिर और कोई ऑप्शन नहीं था हमारे पास। ओके, तो एडॉप्शन आपके अंदर होना बहुत ज़रूरी है। ओरिजिनेशन यानी कि ऑलमोस्ट इसी की तरह मूवमेंट, स्पेशल सिचुएशन जब आ गई तो वहाँ पे आपको स्पेशल तरीके से बिहेव करना, स्पेशल प्लानिंग बना के चलना, ठीक है ना, स्पेशल तरीके से आप अपनी चीज़ों को मॉडिफाई करते हुए आगे बढ़ेंगे, ठीक है ना। नॉर्मल अगर आपको कोई स्पेशलाइज क्लास लेनी है या फिर आपको बोला गया है कुछ स्पेशल करने को क्लास में, तो आप उन स्पेशल सिचुएशन में अपनी चीज़ें भी स्पेशल बना के पेश करो। इतने टैलेंटेड होने चाहिए एक टीचर, इतना टैलेंट एक टीचर के अंदर होना चाहिए। ओके, कम्युनिकेशन स्किल तो इंपॉर्टेंट है, ये मैंने बोला ही है। अगर आपकी कम्युनिकेशन बहुत अट्रैक्टिव है, बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करते हो, बहुत अच्छे से समझते हो, बहुत पोलाइटली बात करते हो, ठीक है ना, हँसी मजाक करते हुए बहुत फ्रेंडली वे में, ये सारी कम्युनिकेशन स्किल होती है। आप जैसे बोल रहे हो, क्लियर बोल रहे हो, बच्चे को समझ में आ रहा है, तो इन सब चीज़ों का जब मिक्सचर होगा ना तो बच्चा अपने आप रिस्पॉन्ड करेगा और सुनेगा। तो इससे क्लास भी इंटरेस्टिंग बनेगी, प्लस आपको भी बच्चों से रिस्पॉन्स मिलेगा, तो आपको भी क्लासेस लेने में अच्छा लगेगा। ओके, तो कम्युनिकेशन स्किल, लर्निंग स्किल।
Sorry listening skill. Listening skill का मतलब होता है कि ऐसा नहीं है कि टीचर को सिर्फ बोलना ही है, टीचर को सुनना भी आना चाहिए। अगर आप क्लास में कुछ भी एक्सप्लेन कर रहे हो और एक्सप्लेन करने के टाइम पे अगर किसी स्टूडेंट ने कोई क्वेश्चन किया और आप उसे इग्नोर करते हुए आगे बढ़ गए तो वो एक गुड क्लास नहीं कहलाएगी। आपको सुनना है, उसको समझना है what the student is trying to say, उसके बाद में आप चीज़ों को क्लियर करते हुए फिर आगे बढ़ना है। तो बोलने के साथ साथ लिसनिंग स्किल होना भी बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि आप क्लास में आए, कंटिन्यूसली बोला और गए, तो आपको सामने से भी रिस्पॉन्स लेना है, समझना है और डाउट्स को क्लियर करना है। ओके, पेशेंस यानी कि हर एक स्टूडेंट अपना ओन वे, यानी कि हर एक स्टूडेंट का एक अलग नेचर होता है। कोई स्टूडेंट है वो बहुत शांत रहता है, चुप रहता है, तो अगर आप उससे बोल रहे हो कि आपको समझ, आप उससे कंटिन्यूस क्वेश्चन करो, ठीक है ना, कंटिन्यूस क्वेश्चन करके आप उसे कहो कि आपको रिस्पॉन्स देना है, बताइए, ठीक है, पीछे आप उसको पीछे पढ़ोगे तो वो आपको आंसर देगा। अगर आप चार बार बोलोगे तो हो सकता है वो एक बार आपको रिप्लाई ज़रूर करे। ओके, तो इस तरीके से आपको आगे बढ़ना है। अगर बहुत से बच्चे होते हैं कंटिन्यूस क्लास में बोलते हैं, कुछ बोलते नहीं है, लेकिन कुछ ऐसे भी होते हैं जो कंटिन्यूस बोलते रहते हैं, डिस्टर्ब करते हैं। तो, तो इन सब सिचुएशन में आपको हर बच्चे का एक अलग नेचर है, डिफरेंट है, आप एक तरीके से सबसे बिहेव नहीं कर सकते। ओके, तो आपको बहुत ही पेशेंटली चीज़ों को हैंडल करते हुए आगे बढ़ना है। अगर आप पेशेंट नहीं, अगर आपके अंदर पेशेंस नहीं होगा तो क्या होगा, आपको गुस्सा आ सकता है, आप स्टूडेंट से मिसबिहेव कर सकते हो। इससे क्या होगा, आपकी जो पर्सनैलिटी है उस पर इफेक्ट पड़ेगा, आपके जॉब पे इफेक्ट पड़ेगा, आपके करियर पे इफेक्ट पड़ेगा। ओके, तो आपको एक पैशन, एक टीचर को पेशेंट होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। वो बिल्कुल ही पेशेंस रहे, पेशेंस में आप रहे और समझे चीज़ों को और धीरे-धीरे आगे बढ़े। तो इन सब के अलावा भी टीचर्स में बहुत सी QUALITIES आप और भी ऐड कर सकते हो अपने हिसाब से, ठीक है ना। टीचर को नॉलेजेबल, ये सारी मेन चीज़ें होती है, टीचर को नॉलेजेबल होना चाहिए, ठीक है ना, अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए। प्लस आप ये भी लिख सकते हो कि पेरेंट्स के साथ कनेक्शन में रहें, पेरेंट्स के साथ बातें करते रहें, ताकि आपको स्टूडेंट्स को जानने का भी मौका मिले। एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ कराते रहे, स्टूडेंट से इंटरेक्ट करते रहें, ताकि स्टूडेंट अपनी प्रॉब्लम आपको फ्रेंड समझने लगे, अपनी प्रॉब्लम शेयर करने लगे, एक्सप्लेन करने लगे। ओके, सो इन सब चीज़ों को मिक्सचर करके ही एक गुड टीचर बन सकता है। ओके, तो ये थे टीचर्स के कुछ QUALITIES. अगेन मैं बोल रही हूँ कि टीचर्स के QUALITIES और भी हो सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट बुक में, आप उनको भी अपने आंसर में ऐड कर सकते हैं। कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आप इन्हीं पॉइंट्स को ऐड करेंगे। ओके, सो होप करते हैं कि आपको ये वीडियो या फिर ये आंसर क्लियर हुआ होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और फिर लौटिएगा नई वीडियो देखने के लिए। Thank you and have a great day.